सरकारी नौकरी का ख्वाब देखने वाले और उसकी तैयारी कर रहे लोगों के लिए खुशखबरी है। संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी के ज़रिए होने वाली सरकारी नौकरियों की भर्ती परीक्षाओं के लिए नई तारीखों का ऐलान हो गया है। यूपीएससी हर साल इन परीक्षाओं का कैलेंडर जारी करता है, लेकिन इस बार लॉकडाउन की वजह से ये परीक्षाएँ निर्धारित समय पर नहीं हो सकी। अब यूपीएससी ने इन सभी परीक्षाओं के लिए नया कैलेंडर जारी किया है। आइए जानते हैं कब कब कौन सी परीक्षा की तारीख तय की गई है। यूपीएससी की सिविल सेवा और इंडियन फॉरेस्ट सर्विस यानी आईएफएस की प्रिलिमिनरी परीक्षाओं के लिए 4 अक्टूबर 2020 का दिन तय किया गया है। सिविल सर्विस की मेंस की परीक्षा 8 जनवरी 2021 को होगी, जबकि आईएफएस की मेंस की परीक्षा अगले साल 28 फरवरी को रखी गई है। इसी तरह से एनडीए और एनए की परीक्षाओं के लिए 6 सितंबर 2020 की तारीख तय की गई है। कंबाइंड जियो साइंटिस्ट की मेंस परीक्षा 8 अगस्त 2020 को होगी। इंजीनियरिंग सर्विस की मेंस परीक्षा 9 अगस्त 2020 को होगी। आईईएस की परीक्षा 16 अक्टूबर 2020 को होगी। कंबाइंड मेडिकल सर्विस परीक्षा 22 अक्टूबर 2020 को तय की गई है। सीडीएस की परीक्षा 8 नवंबर 2020 को होगी। एसओ स्टेनो की परीक्षा 12 दिसंबर 2020 को होगी। सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स की परीक्षा 22 दिसंबर 2020 को तय की गई है। यूपीएससी के ज़रिए एक तरफ़ जहाँ सिविल सेवा की परीक्षा करवाई जाती है, वहीं सरकारी नौकरियों से जुड़ी कई और भर्ती परीक्षाएँ भी कराई जाती हैं। इन परीक्षाओं के ज़रिए कई अलग अलग केंद्रीय विभागों में नौकरी पाने का मौका मिलता है। देश भर में लाखों छात्र इन परीक्षाओं में शामिल होते हैं।